तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो बेसिकली इसमें क्या कहा जा रहा है कि electric field of electromagnetic wave is given by this equation. This is basically the equation of the electric field propagating, ठीक है ना, वेयर एक्स एंड टी टाइम। तो इससे हमारे पास चार डेटा है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, और चार ऑप्शन है। तो जो फोर्थ ऑप्शन है wave is travelling along the positive X axis. देखो जब जो वेव पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जाती है, जो कि इधर जाती है ए एक्स है, तो उसका इक्वेशन होता है y is equal to A sine या cos omega t minus k x, ठीक ना। साइन या कॉस के फॉर्म में भी लिखोगे तो ये omega t minus k x, और जो निगेटिव में जाती है उसका जो है वो प्लस होता है, y is equal to A cos omega t plus k x, ठीक है। तो यहाँ पर जो दिया हुआ है वो प्लस दिया हुआ है, तो अगर बच्चों यहाँ पर ये जो प्लस दिया हुआ है तो वेव जो है वो निगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही है। तो अगर वेव निगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही है तो यहाँ से जो फोर्थ ऑप्शन है वे भी ये बिल्कुल क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, मतलब ये ऑप्शन कभी सही नहीं हो सकता फर्स्ट, ठीक है ना। चलो अब हमें लैम्डा के और एम्पलीट्यूड निकाला। एम्पलीट्यूड इस वेव का देखो एम्पलीट्यूड यहाँ पर दिया हुआ है, ये क्या है एम्पलीट्यूड, तो एम्पलीट्यूड यहाँ आ गया टेन मीटर जो है, ten metre amplitude of ten volt per metre. तो जो एम्पलीट्यूड है यहाँ से आ, हाँ तो एम्पलीट्यूड अगर इतना आ गया अपना वेव का जो एम्पलीट्यूड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की मैक्सिमम वैल्यू टेन है, तो मतलब थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। यहाँ जो थर्ड नहीं, जो थर्ड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, मतलब जिसमें जिसमें थर्ड है मतलब ये सही नहीं है, या तो अपना सी ऑप्शन सही है या तो अपना डी ऑप्शन सही है, ठीक है। अब चलो के चेक करो, ठीक है, स्पीड निकालो। किसी भी वेव की जो स्पीड स्पीड जो होती है, स्पीड शॉर्टकट तरीका क्या है, ओमेगा अपान के, ओमेगा मतलब कोफिशिएंट ऑफ कोफिशिएंट ऑफ टी और divided by coefficient of x, ठीक ना, सिंपल सी बात है। तो यहाँ से कोफिशिएंट ऑफ टी कितना, कोफिशिएंट ऑफ टी टेन की पावर सेवन है, और कोफिशिएंट ऑफ हाँ कोफिशिएंट ऑफ यहाँ से एक्स क्या है, के है, लेकिन ये एक electromagnetic wave है, तो electromagnetic wave है तो ये जो स्पीड है वो सी के बराबर है यार, समझ में आ रहा कुछ। तो स्पीड और सी के बराबर है, तो यहाँ से जो के की जो वैल्यू आ जाएगी वो टेन की पावर सेवन और यहाँ से सी आ जाएगी, ठीक है। तो जो के की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से टेन की पावर सेवन और सी की वैल्यू यहाँ थ्री इंटू टेन की पावर एट, तो थ्री इंटू टेन की पावर तो वन बाई थ्री यहाँ से ले लो और टेन की पावर माइनस वन, ठीक है ना, तो ये माइनस वन और वन बाई थ्री मतलब पॉइंट यहाँ से थ्री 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 और यहाँ से टेन की पावर माइनस वन से डिवाइड करोगे तो पॉइंट जीरो थ्री थ्री, ठीक ना, इतनी अपनी के की वैल्यू होगी पॉइंट जीरो थ्री थ्री। तो ये जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल गलत है क्योंकि ये पॉइंट थ्री थ्री है, पॉइंट जीरो जीरो थ्री नहीं है। तो पॉइंट जीरो थ्री मतलब सेकंड ऑप्शन सही नहीं हो सकता, मतलब ये मतलब कुल मिला के अपना डी ऑप्शन सही बन जाता है इस सवाल का। और अगर आपको लैम्डा निकालना है तो यहाँ से आप लैम्डा भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो ओमेगा इज इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा इज इक्वल टू होता है टू पाई फ्रीक्वेंसी, और यहाँ से two pi frequency is equal to C upon lambda, तो lambda is equal to two pi, uh, C और अपान यहाँ ओमेगा। तो यहाँ से आप सबकी वैल्यू डाल दोगे तो ओमेगा की यहाँ से टू और ये थ्री पॉइंट वन फोर और ये थ्री इंटू टेन की पावर एट आ गया, और जो ओमेगा है उसकी वैल्यू देखो टेन की पावर सेवन यहाँ दिया था, ओमेगा इज इक्वल टू टेन की पावर यहाँ से सेवन। तो जब ये पूरा काट लोगे तो अप्रॉक्सीमेटली यह आ जाता है एट्टी वो वन एट्टी एट पॉइंट फोर, ठीक है ना, आ, मीटर में आ जाएगा, जो कि यहाँ से फर्स्ट अपना सही है। मतलब दो ऑप्शन इसमें से फर्स्ट और यहाँ से थर्ड सही है, दैट्स वाई फोर्थ ऑप्शन यहाँ से सही हो जाता है। Thank you.